Hello guys, this is Aarti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good morning, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। तो देखो बेटा आपका इवेंट लाइव हो चुका है ये, एक बार जरा आप मुझे कंफर्म करेंगे कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। आप सब ना बहुत सारे बेटा कमेंट कर रहे थे, मतलब वीडियो खत्म होने के बाद में अब बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि मैम हमें टेक्नीशियन के बारे में कुछ क्लियर नॉलेज नहीं मिल रही है। तो आज आपका ये बेसिकली मैंने इसीलिए लाइव सेशन रखवाया है जिससे कि ताकि आपके जो भी डाउट है आप लाइव आइए और पूछिए अपने कमेंट, और बच्चा मैं आपको यहाँ से कमेंट पढ़कर आपको रिप्लाई करती रहूंगी, ठीक है। तो जिसका जो भी डाउट है आप आज लाइव पूछ सकते हैं टेक्नीशियन के बारे में। थोड़ा सा बच्चा मैं आपको बताना चाहूंगी कि देखो एएलपी और टेक्नीशियन में आपका डिफरेंस क्या है। तो देखो बेटा एएलपी में इन्होंने मांगा है कि आप दसवीं पास और आईटीआई हैं, आईटीआई आपका फिटर से भी है तो भी आप Form भर सकते हैं। दोनों चीजों को डिफरेंस लेके चलोगे तभी आपको समझ में आएगा। यदि आप टेंथ प्लस डिप्लोमा हैं तो बच्चा आप Form भर सकते हैं एएलपी के लिए। यदि आप बीई या बीटेक हैं, यानी आप क्या है बच्चा, आपके पास ग्रेजुएशन में बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी या फिर बच्चा आपका बीटेक या इंजीनियरिंग की कोई डिग्री है तो भी बच्चा आप एएलपी के लिए Form भर सकते हैं। अब यहाँ बच्चे ये कंफ्यूज हैं कि मैम यदि हमारे पास ये सारी क्वालिफिकेशन है तो क्या हम टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं? तो मेरा आंसर होगा यस, लेकिन एक डिफरेंस है, वो डिफरेंस आप लोग समझिए कि यदि आप लोग बारहवीं पास हैं, यदि आप सिर्फ बारहवीं पास हैं और बारहवीं में आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स है तो बच्चा आप लोग सिर्फ टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। डिफरेंस समझ में आया? यदि आप बारहवीं पास हैं और बच्चा पीसीएम यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स है आपके पास, तब आप सिर्फ टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, एएलपी के लिए नहीं कर सकते। समझ आ गया डिफरेंस? अगर आपके पास ये सारी क्वालिफिकेशन है तो टेक्नीशियन एएलपी दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन सिर्फ बारहवीं पास हो और पीसीएम यानी आपके पास में क्या बच्चा फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो है जिनके पास, <clears throat> वो Form नहीं भर पाएंगे, वो Form नहीं भर पाएंगे आपका किसका, टेक्नीशियन का। तो पहला डाउट क्लियर हुआ, ठीक है। मैम ट्वेल्थ पास हूँ और एक ईयर का एग्जाम हो गया है, सेकंड ईयर में हूँ, तो बच्चा यदि आपके पास में बारहवीं बारहवीं में यदि आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स था तो बच्चा आप Form टेक्नीशियन का भर सकते हैं। डाउट क्लियर हुआ?
ठीक है मैम, ट्वेल्थ पास हूँ लेकिन आईटीआई नहीं किया हूँ, railway में कौन सा Form भर सकता हूँ? यदि आपने बारहवीं पास की है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स है तो टेक्नीशियन आप लोग भर सकते हैं। लेकिन यदि आपके पास में देखो टेंथ प्लस आईटीआई का मतलब होता है कि आपके पास एक टेक्नोलॉजी वाला कोई डिप्लोमा है, कोई ना कोई टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी वाला आपके पास डिप्लोमा है, तब आप एएलपी के लिए एलिजिबल है, सिर्फ दसवीं के पास बाद भी, क्योंकि दसवीं के पास आपने बाद आईटीआई की है, दो साल में होती है, टेक्नोलॉजी आपको सिखा दी जाती है, है ना, इक्विवेलेंट ही है। लेकिन यदि आपके पास में आप सिर्फ बारहवीं पास हैं और आपने कोई टेक्नोलॉजी का डिप्लोमा नहीं किया है, तब आप एएलपी का नहीं भर सकते, टेक्नीशियन का भर सकते हैं। बस इतनी सी बात मुझे आपको समझानी है, ठीक है, सिर्फ इतनी सी बात समझानी है। दोबारा समझा देती हूँ एक बार फिर से लिख के, जिन बच्चों को नहीं आ, आ रही है आपकी बात। देखो एएलपी और टेक्नीशियन में बच्चा बहुत कंफ्यूज है, तो ध्यान से सुनना। आपके पास कोई भी टेक्नोलॉजी की, बिल्कुल आसान भाषा में मैं आपको अब समझा रही हूँ, कोई भी टेक्नोलॉजिकल, कोई भी टेक्नोलॉजी की बच्चा आपके पास में कोई डिग्री है या फिर बच्चा कोई डिप्लोमा है, तब आप एएलपी का Form भर सकते हैं सिर्फ दसवीं के बाद भी। लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ क्या है बच्चा, सिर्फ और सिर्फ आप बारहवीं पास हैं, आपके पास कोई, भाई नॉर्मल बच्चा क्या करता है, दसवीं करी बारहवीं करी, ठीक है, आप सिर्फ बारहवीं पास हैं और चाहे आपके पास में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स ही क्यों ना रहा हो, तो आप ये एएलपी का Form नहीं भर सकते। यदि आपके पास बारहवीं पास है और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स रहा है, तब आप लोग किसका Form भर सकते हो बच्चा, टेक्नीशियन का। डिफरेंस समझ आया? हाँ, ट्वेल्थ में पीसीएम एंड ग्रेजुएट में am I am I eligible for any post? बिल्कुल बच्चा, आप बिल्कुल सारी पोस्ट के लिए, अगर आप ग्रेजुएट भी हैं और पीसीएम भी है, फिर तो आप बहुत सारी पोस्ट के लिए railway में एलिजिबल हैं, ठीक है। मैम पीसीएम है बट फिजिक्स में फेल हूँ, फिजिक्स में फेल है मतलब से आपका क्या मतलब है भैया, फिजिक्स में फेल कैसे हो गए, मतलब अभी आप बारहवीं पास नहीं है फिर, है ना, फिर तो आप बारहवीं पास नहीं है ना, यदि आप फिजिक्स में फेल हैं that's mean कि अभी आप बारहवीं पास नहीं है। फिर कोई भी सब्जेक्ट में यदि आप फेल हो तो फिर तो आपके पास में बेटा मार्कशीट नहीं आएगी अभी आपकी। कब आ रही है वैकेंसी बेटा, वैकेंसी आपकी कब आ रही है मैं आपको बता देती हूँ, लेट से लेट फरवरी के एंड में या मार्च के शुरुआत में, या मार्च के पंद्रह दिन के शुरुआत में, इससे ज़्यादा आपका लेट नहीं करेंगे। यदि मैं आपसे उम्र की बात करूं, एज की बात करूं, तो बच्चा अट्ठारह से तीस साल आपकी उम्र होती है, किसके लिए, railway के लिए। यदि आप दसवीं पास हैं और आईटीआई भी कर लिया है, वैसे ऐसा पॉसिबल नहीं है, बट मान लो और आप अठारह साल के नहीं हैं, तो आप Form नहीं भर सकते हैं। यदि आप बारहवीं पास हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों आपके पास था बारहवीं में, लेकिन अभी आपकी उम्र अट्ठारह वर्ष नहीं हुई है, तो आप Form नहीं भर सकते हैं। समझ में आया कॉन्सेप्ट? बारहवीं पास है, उम्र अट्ठारह साल नहीं है, Form नहीं भर सकते, ठीक है, क्लियर बच्चा। टेक्निकल की क्लास कब से स्टार्ट हो रही है? टेक्निकल की क्लास आपकी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है।
क्लियर बच्चा, बात समझ में आई? तो शायद छोटी सी ये वीडियो मेरी आपकी बहुत मदद कर देगी। अब देखो बच्चा, जो लोग बैच के बारे में <clears throat> पूछ रहे हैं, आप लोगों को सिंपल हमारी वेबसाइट को विजिट करना है, अड्डा 24/7 ये हमारी वेबसाइट है, इसको आप विजिट करोगे <clears throat> ऑल कोर्स पर, यहाँ ऑल कोर्स पर क्लिक करोगे railway, तो ये railway का महापैक है, ठीक है। ये बच्चा आपका railway का महापैक है, इस महापैक पर आप लोग क्लियर करोगे। इसी में टेक्नीशियन, एएलपी, आपका रेलवे पुलिस, जितने भी डेढ़ लाख वैकेंसी आपकी railway की निकलेंगी उन सब की ये इकलौता आपकी तैयारी कराता है। ये आपको चार हजार रुपये का यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो आपको बिल्कुल भी पे नहीं करना है। आप लोगों को कूपन कोड लगाना है यहाँ पर, कितना, वाई चार सौ छियालीस, ये कंपनी का कूपन कोड है, आप लोग अप्लाई करोगे तो मात्र नौ सौ रुपये में ये railway का महापैक आपको मिल जाएगा। ठीक है बच्चा, मात्र नौ सौ रुपये में ये railway का महापैक आपको मिल जाएगा। बात समझ में आई? जो अगली डेढ़ लाख टेक्नीशियन, टीटीई रहा हो, railway ALP रहा हो, इन सब की नए एग्जाम पैटर्न, मान लिया आपका एग्जाम का पैटर्न बदल जाता है तो भी बच्चा ये आपकी क्या करेगा, मदद करेगा। ये आपको वहां पर नए बैचेस आपको खुद ब खुद फ्री में मिल जाएंगे, कोई अलग से पैसा आपको नहीं देना होगा। एग्जाम पैटर्न बदल गया तो ये नहीं आपको अलग से पैसा देना होगा, नहीं, आपको यही इकलौता बैच है जो आपको तैयारी करा देगा। Twelfth PCM, ITI plus graduate बिल्कुल भर सकते हो भैया, सारे Form भर सकते हो तुम तुम सारे Form भर सकते हो फिर तो। तो समझ में आ गया बच्चा, ये आपका महापैक है जो आपको रेलवे टेक्नीशियन और टीटीई, रेलवे पुलिस और railway ALP की सबकी एक साथ तैयारी यहाँ पर आपकी कराई जाती है। रेलवे टेक्नीशियन के लिए किताबें ध्यान से सुनना, आप लोग ऑल कोर्स सेलेक्ट करोगे और इस बार एसएससी सेलेक्ट करोगे, एसएससी में सीजीएल सेलेक्ट करेंगे। तो बच्चा यहाँ पर ये जो आपकी बुक्स है, ये जो आपकी यहाँ पर आप बुक्स सेलेक्ट करोगे, ये पांच किताबें हैं जो आपके घर पर पहुंचा दी जाएंगी। आप लोग बाय नाउ पर क्लिक करोगे और कूपन कोड अप्लाई करोगे, कितना, वाई चार सौ छियालीस एस, वाई चार सौ छियालीस एस। आप लोग जैसे ही बच्चा ये कूपन कोड अप्लाई करोगे, बारह सौ चवालीस रुपये में ये किताबें तुम्हारे घर पर पहुंचा दी जाएंगी। ये बेस्ट किताबें हैं, railway के लिए भी हैं और एसएससी के लिए भी हैं, कॉमन किताबें हैं। तो चलो भाई, मैं उम्मीद करती हूँ ये आपको छोटा सा सेशन अच्छा लगा होगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको वहां पर रिप्लाई कर दूंगी।